हेलो दोस्तों, सभी को आ, वीडियो को देखने वाला सभी को हैप्पी दिवाली इन एडवांस। दोस्तों आज आ, कोई रिपेयर का आ, ये सब का वीडियो लेके नहीं आया हूँ। आज आ, बहुत दिनों से आ, कुछ सोच रहा था क्योंकि दिवाली आ रहा है। ये देखिए, ये आ, rice light है दिवाली का। इसका जो प्लग है ये इतना चीप क्वालिटी में बनाया जाता है कि ये जो है सॉकेट में लगाने के बाद आ, हम लोग को काफ़ी मेहनत करना पड़ता है। कुछ आ, थोड़ा सा भी इसमें आ, आप प्लग को हिला दोगे तो आ, लाइट जो है बंद हो जाता है। इसमें कुछ मैचस्टिक या कुछ पैकिंग लगा करके हम लोग को लगाना पड़ता है, बहुत ही मुश्किल है। तो रिपेयर के बारे में तो हर कोई बनाती है। देखिए टू पिन प्लग को कनेक्ट कर आप कनेक्ट करेंगे तो ये देखिए ये लूज से जलेगा ही नहीं है। आ, तो आ, इसका एक सॉल्यूशन मैं आ, निकाला हूँ। मैं भी खुद दिवाली का लाइट जो है अपने घरों में दुकान दुकानों में जलाता हूँ। तो आ, बहुत मुश्किल से जला पाता हूँ। ये प्लग इसका जो पिन है ये सॉकेट में नहीं बैठता है बराबर। तो अक्सर हम लोग क्या करते हैं, इसको इसका कनेक्शन जब करते हैं घर में तो ये प्लग को कट कट करके हम लोग जो है वायर को, जो मेन एसी सप्लाई का जो वायर है, rice light का कनेक्शन जो है उसमें कर देता है। तो ये सिंपल सा एक ट्रिक है। ये देखिए, ये इंसुलेशन पाइप है फाइव एम एम का। तो आ, इसको लगाकर ये दो सेकंड का काम है। अगर आपका पास ये इंसुलेशन पाइप है तो आप कर सकते हैं। ये देखिए टॉप को मेज़र करके आप आ, थोड़ा आ, दो पीस काट करके निकाल लीजिएगा। निकाल करके आ, इसमें वायर के साथ जो है टॉप, जो rice light का जो टॉप है, पिन है, उसमें हम लोग बिठाएंगे। ये देखिए, इसमें आप आ, जो अपना वायरिंग का जो वायर होता है, एक टुकड़ा वायर ले लीजिए। आ, ये जो है लगाने के बाद आ, बिल्कुल भी टाइट करके आपका जो सॉकेट वगैरह जो भी है, आपका जो मेल फीमेल कनेक्टर जो भी है उसमें आ, टाइट होके बैठ जाएगा। तो आपका लाइट जो है बराबर जलते जाएगा। ये वायर से आप आ, इसका जो अंदर छोटा छोटा तार है इसमें से चार पांच तार ले लीजिएगा। ले करके आ, इसको अच्छा से जो है एक दूसरे के साथ ज्वाइन करके मोड़ करके। दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिएगा क्योंकि इसका कनेक्शन के बारे में भी एक वीडियो में बनाऊंगा, वीडियो में दिखाऊंगा। ये देखिए, ये तार को आप ऐसा फोल्ड करके अंदर लगा दीजिए। उसके बाद जो ये फाइव एम एम का जो इंसुलेशन पाइप है, आराम से थोड़ा सा पुश करेंगे तो आराम से आ जाता है ये पिन का अंदर। तो इसको थोड़ा सा पुश करके दबा करके मैं इसको अंदर लगा देता हूँ।
आ, दो सेकंड का भी काम नहीं है दोस्तों ये आप अगर कर देंगे तो क्योंकि आ, आप कनेक्शन तो लगा देंगे सॉकेट में इसका पिन का पिन जो है सॉकेट में लगा के छोड़ देंगे। जब आप लगाएँगे वो जलते रहेंगे लेकिन कभी कभी कोई हिला देगा उसको नहीं तो अपने आप हिल जाएगा तो लाइट जो है बंद हो जाएगा। तो फिर से ये देखिए तार दिखा रहा हूँ मैं ये ज़्यादा नहीं तीन चार तार ही ले लीजिएगा। ले करके मोड़ करके मैं जैसे आ, दिखा रहा हूँ वैसा ही कीजिएगा। आपके पास अगर इससे भी अच्छा कुछ आइडिया है तो आप कर लीजिए कोई बात नहीं। मैं दो तीन ट्रिक जो है आ, मतलब ट्राई करके देखा हूँ लेकिन आ, नहीं हुआ उससे काम नहीं चल पाया। लास्ट में ये ट्रिक जो है आ, मेरा काम कर गया। तो इसके लिए मैं ये वीडियो जो है शेयर कर रहा हूँ। ये हर एक जो rice light है उसमें ऐसा ही होता है। ये जो पिन है इतना चीप क्वालिटी में ये लोग बनाते हैं कि सॉकेट में जो है आराम से आ जाता है लेकिन जो है सॉकेट में आराम से आ जाता है लेकिन यहाँ बराबर से नहीं बैठता है क्योंकि छोटा साइज़ इसका साइज़ जो है बहुत छोटा बनाया जाता है ये लोग। ये देखिए ये टाइट करके आ गया है। ये वायर जो है थोड़ा ऐसे बाहर निकाल के रखिएगा ताकि वो सॉकेट का जो हॉल है उसमें आराम से टाइट करके बैठ जाएगा। दोस्तों चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट कर दिए और ज़रूर कमेंट में ज़रूर बताइएगा, शेयर कर दीजिएगा। जो एक्स्ट्रा वायर निकला हुआ है इसको अच्छी तरह से आप एकदम नीचे से आ, काट करके फेंक दीजिए क्या नहीं तो ये अगर बाहर निकला हुआ होगा तो आप जब सॉकेट में इसका कनेक्शन लगाएंगे तो हाथ में लग जाएगा तो शॉक लगने का चांस है। आ, क्योंकि ये इंसुलेशन टेप है आप थोड़ा सा इसमें आ, लाइटर मार देंगे तो ये जो है टाइट होके जो आप सॉकेट का जो आप टॉप का जो पिन है उसमें आ, लग जाएगा चिपक जाएगा। थोड़ा सा ये मतलब हीट दे दीजिए इसमें तो ये आराम से बैठ जाएगा ये लग जाएगा अंदर। ये देखिए अभी सॉकेट में फिट हो गया है आराम से ये देखिए टाइट लग रहा है। देखिए तो ये जो है अभी आपका कनेक्शन जो है लूज़ नहीं होगा। ये देखिए ये टाइट करके लग गया है। थोड़ा टाइट लगेगा, आप ज़ोर से दबा करके थोड़ा प्रेशर दे करके इसको बिठाइएगा ताकि वो आराम से बैठ जाएगा अंदर।
दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिएगा, इसका कनेक्शन का बारे में आप लोग को एक आइडिया मैं बताने वाला हूँ। ये देखिए, ये rice light का जो कनेक्शन है, ये अक्सर हम लोग क्या करते हैं, इसमें कट कर देते हैं या इलेक्ट्रिशियन जो भी आप इंस्टॉलेशन के लिए बुलाएंगे वो इधर कट कर देते हैं। कट करके जो फ्लेक्सिबल वायर जो भी है, ये देखिए फ्लेक्सिबल वायर, इसमें वो अपने अनु आ, माप के अनुसार आ, जो है स्लीव को निकाल करके उसमें कनेक्शन करके ब्लैक टेप लगा के रख देते हैं। और ये फ्लेक्सिबल जो है, क्योंकि बीच बीच में आप जो है इसका स्लीव निकाल देंगे तो अगले साल जब आप इस्तेमाल करेंगे तो आ, मुश्किल हो जाता है लगाने में इसको, क्योंकि हर जगह में इसका आ, कट बना हुआ रहता है। ये देखिए, ये मेल फीमेल कनेक्टर जो टॉप जो है ये पाँच दस रुपये में आता है। आपका घर में अगर आप लगाएंगे तो भी कितना लगाएंगे, दस बीस ठो लाइट लगाएंगे, उससे ज़्यादा तो नहीं लगाएंगे। तो दस बीस टॉप ले आकर के आप परमानेंट ऐसे बना करके रख दीजिए, चार पाँच साल दस साल आराम से चल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। बस दिवाली का समय आएगा, निकालिए उसको, डालिए आराम से अपना दिवाली का जो लाइट वगैरह जो भी है आप लगाना चाहते हैं लगाइए आराम से। ये देखिए, ये कनेक्शन को मैं बता रहा हूँ कैसे लगाएंगे। बस अपने लाइट के अनुसार जितना भी आपको male female two pin top चाहिए आप ले आकर के ये फ्लेक्सिबल वायर जो है ले आकर के लगाइएगा। ये फेस टू फेस आप जोड़ दीजिए और ये नेगेटिव टू नेगेटिव जोड़ दीजिए। और दोस्तों, और एक और बात है, ये जो फ्लेक्सिबल मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ, ये सैंपल के लिए लिया हूँ मैं, ये एल्यूमिनियम का फ्लेक्सिबल है। आप अगर घरों में, आपका घर में इस्तेमाल करने के लिए लेते हो तो कॉपर का जो फ्लेक्सिबल होता है वही लीजिएगा, क्योंकि वो क्वालिटी अच्छा रहता है और लास्टिंग भी उसका अच्छा रहता है। ये देखिए, ये फर्स्ट कनेक्शन जो है फीमेल का मैं कर दिया हूँ। उसके बाद जो है अपने आप अपने ज़रूरत के अनुसार एक फीट में, दो फीट में, तीन फीट में, जितना भी दूरी पे आपका जो rice light है लगाएंगे वो ज़रूरत के अनुसार काट करके वायर को वहाँ पे एक फीमेल कनेक्टर लगा दीजिए बस।
दोस्तों ये तरीका जो है मेरे लिए तो अच्छा लगता है, क्योंकि आप जो है दिवाली जब ख़त्म हो जाएंगे, आप जब लाइट को निकालेंगे, आ, अपना जो फीमेल कनेक्टर है वहाँ से अपना जो आपका जो rice light है उसको निकालिए, फोल्ड करके रख दीजिए आराम से पैकिंग करके। अगले साल जब दिवाली आएंगे उसको फिर आपका जो फ्लेक्सिबल का जो आपने कनेक्शन बनाया है टॉप के ज़रिए फीमेल कनेक्टर का लगा करके निकालिए उसको अपने जो भी आपका छत के ऊपर जो भी है कहाँ पर आप लगाएंगे वहाँ पर उसको लगा करके आपका rice light जो है कनेक्ट कर दीजिए बस। और बीच में जो आ, कट करके हम लोग कनेक्शन देते हैं फ्लेक्सिबल का स्लिप निकाल करके, उसमें टाइम भी काफ़ी ज़्यादा लगता है और रिस्क भी रहता है। आप अगर ब्लैक टेप को अच्छी तरह से नहीं लगाएंगे बीच में लीक हो जाएगा, बच्चे वगैरह होते हैं घर में, वो जा कर के कभी टच कर देंगे, शॉक लगने का चांस है। ये देखिए, ये मैं सैंपल के लिए ये देखिए आप आ, तीन कनेक्टर लगा दिया हूँ यहाँ पे। और ये जो पॉइंट है ये मेन एसी सॉकेट में लगाएंगे। ये देखिए, और सैंपल के लिए तो मैं एक ही बनाई। ये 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 जो ये देख ये देखिए रेड कलर का जो rice light जो मैं कनेक्ट किया हूँ, ये देखिए, ये देखिए कैसे फ्लिकर ब्लिंक कर रहा है, क्योंकि कनेक्टर का पा कनेक्टर में वो आ, उसका जो टॉप है वो बराबर नहीं बैठा है देखिए। और ये जो मैं अभी सैंपल के तौर पे बनाया हूँ, ये अपनी जगह में एक बार लग जाएगा तो फिर मतलब लाइट जो है ऑफ नहीं होगा, कंटिन्यू जलते रहेगा। ये देखिए कैसे लगाना पड़ रहा है आपको। ये देखिए आप नीचे हाथ से छोड़ देते ही बंद हो गया मतलब। और जो मैंने अभी इंसुलेशन पाइप लगा करके जो बनाया था वो अभी भी जल रहा है। तो यही है दोस्तों, ये जो rice light का जो कनेक्टर है ये इतना चीप क्वालिटी में बनाते हैं ये लोग, मतलब पैसे दे के ख़रीदते हैं ना हम लोग, फ्री में तो नहीं लेते हैं ना। ये देखिए, ये two pin male female female socket female pin का जो कनेक्टर है उसमें ही नहीं है। आप पावर का जो सॉकेट है आपका बोर्ड में जो सॉकेट लगा रहता है उसमें सॉकेट में लगाएंगे तो भी मतलब ये आ, पिन जो है उसका बराबर नहीं बैठता है, मतलब उसमें कुछ लगाना पड़ता है आपको, माचिस का तीली जो भी है लगा करके उसको टाइट करना पड़ता है, उसके बाद ही वो जा कर के बैठता है। ये देखिए तरीका, आ, मेरा जो तरीका है वो बराबर काम करने लगा है दोस्तों। दो तीन सेकंड का पाँच मिनट, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच दस मिनट लगेंगे। अगर आ, आपको मेरा आइडिया जो आ, दिखाया हूँ मैं अच्छा अच्छा लगे तो आप लोग करिएगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, thank you.